हेलो एब्रीवन वेल्कम टू माई चैनल आज की वीडियो में हम क्लिप का बेस तैयार करेंगे यह देखिए यह इस तरह की क्लिप है सभी लोग जानते होंगे इस क्लिप के बारे में यह थ्रेड लिया है सिक्स प्लाई का धागा है यह देखिए यह धागा इस तरह का होता है जो यह लच्छी आती है यह इसका धागा और यह दूसरा जो मैं यूज करती हूँ यह सेम है यह क्लिप लिया है मैंने यह बड़ा वाला क्लिप है इसमें क्रोश्यक से आसान हो जाता है यह देखिए 6.5 mm cm की क्लिप है यह निडिल ले लेंगे सबसे पहले नॉट लगाएंगे यह देखिए यह देखिए यह सीधी साइड है इसको खोल लेंगे पहले सीधी साइड से क्रोश्या लेंगे फिर सिंगल क्रोश्या बना लेंगे एक ही बनानी है में भी चेंड लेंगे वन टू थी फॉर अब यह दूसरी साइड में सिंगल क्रोश्या ले लेंगे यह देखिए इस तरह से अगर हम लेंगे तो मुस्किल होता है थोड़ा सा उपर निड्ल लेंगे तो आसानी से हो जाते हैं कि सिंगल क्रोश्य ले लिया इधर भी कि फिर से सिंगल क्रोश्य लेंगे कि यह देखे इसी तरह से कि सिंगल क्रोश्य लेनी है इसको आगे तक इसी तरह से बनाते हुए चले जाना है यह देखे यह देखे इसको पीछे खिसका देंगे यह अधा हो गया है अभी इसको पूरा कंपलेट करेंगे यह देखे उपड़ा कर लिया है मैंने एक साइड हो गई है अब टू चेन लेंगे वन टू अब दूसरी साइड भी इसी तरह से बना लेंगे सिंगल क्रोचे लेनी है इसी तरह से यह साइड भी पूरी कंपलेट कर लेंगे यह देखे होगी है अब किलिप को बंद कर लेंगे अब यह इस त्रेट को पकड़ेंगे तो जहां नौट लगाई थी उसमें सिलिप इश्टिच ले लेंगे यह देखे है चेन लेंगे वन टू थ्री इस धागी को इस तरह से कर लेंगे डवल क्रोच यह लेंगे जो चेन मनाई थी उसमें लेनी है कि देखे डवल क्रोच यह बनानी है इसी तरह से इसमें डवल क्रोच यह बनाते जाएंगे यह दागे पर डिपेंड करता है कि आपके इस लूप चेन में कितने डवल क्रोच यह आएंगी अगर मोटा होगा तो कम आएंगी एक्ष्टा धागे को कट कर लेंगे यह देखे डवल क्रोच यह ले लिएंगे अब चैन मनाएंगे वान टू थ्री इस लिप श्टिच ले लेंगे उसी चैन में लेनी है इस लिप श्टिच भी यह देखे अब थ्री चैन लेंगे वन टू थ्री एक श्टिच स्किप करके सैकिंड वाले में लेंगे सिलिप श्टिच ले लेंगे फिर से चैन मनाएंगे थ्री एक श्टिच छोड़के दूसरे में सिलिप श्टिच ले लेंगे यह देखे इसी तरह से करते चले जाएंगे अब यह देखे यहां पर टू चैन लेंगे और जो यह टू चैन ली थी पहले इसमें डवल क्रोश है लेंगे इधर थ्री डवल क्रोश है ली है मैंने एक और ले लेंगे फिर टू चैन लेंगे वन टू और सिलिप श्टिच ले लेंगे थी चैन लेंगे वन टू थ्री एक श्टिच छोड़ के दूसरे में सिलिप श्टिच ले लेंगे इसी तरह से इसको करते वह जाएंगे पूरा कंप्लीट कर लेंगे पूरी रोग को यह देखें कंप्लीट हो गई है अभी उपर जहां डवल क्रोश है ली थी उनमें भी इसी तरह से हम तीन चैन बनाके एक छोड़ के सिलिप श्टिच ले लेंगे थ्री चैन लेंगे फिर एक छोड़ के एक में सिलिप श्टिच ले लेंगे फिर थ्री चैन लेंगे एक में के बाद देख सिलिप श्टिच ले लेंगे इसी तरह से इसको कंप्लीट करेंगे इस साइड में जो डवल क्रोशय चैन आई है उसमें भी ले लेंगे फिर थ्री चैन बनाएंगे और यह जहां से शुरू ही थी उसी स्टिच में सिलिप श्टिच ले लेंगे थागी को कट कर लेंगे धागी को अंदर कर देंगे क्रोशया से कर रहे हूं मैं एक दो बार अंदर करके एक्ष्टा धागी को कट कर लेंगे एक्ष्टा धागा कट करेंगे यह देखे हमारी क्लिप तयार है इसी तरह से यह मैंने और क्लिप भी तैयार किया हुए यह देखे इस तरह लगेंगे आगे की वीडियो में मैं इनके उपर डिजाइन भी बनाऊंगे जी की यह देखे यह इस तरह है कि थे अब यह इस तरह कि हो गए हैं आगे कर दो